विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस द्वारा nagpur में पत्रकारों से संवाद साधते हुए ये कहा कि घटना अमरावती में हुई, इसकी वजह क्या थी, जबकि त्रिपुरा में कोई घटना नहीं हुई। एक काल्पनिक घटना के आधार पर हिंदू दुकानों को तोड़ दिए गए। साथ ही वे बोले कि तथाकथित सेक्युलर इस बारे में बात क्यों नहीं कर रहे। उन्होंने यह भी कहा कि समस्या निर्माण करने वाले से भटककर भाजपा इस पर आरोप लगाने से कभी भी समस्या का समाधान नहीं होगा। ऐसा कहकर विविध मुद्दों पर फडणवीस ने पत्रकारों से संवाद साधा।
फडणवीस ने कहा कि अमरावती में जो घटना हुई वह किस कारण से हुई, त्रिपुरा में कोई घटना नहीं हुई। इसके बावजूद काल्पनिक घटना के आधार पर मोर्चे निकालकर हिंदुओं की दुकानें तोड़ी गई। इस पर तथाकथित सेकुलर कोई कुछ क्यों नहीं कह रहा है। उन्होंने कहा कि समस्या किसने निर्माण की, इससे दूर भागकर इस तरह भाजपा पर आरोप कर समस्या कभी हल नहीं होगी।
माझा एकच प्रश्न आहे की जी काही घटना अमरावतीत झाली ती कशामुळे झाली? आदल्या दिवशी जो मोर्चा निघाला होता, ज्या मोर्चाने तोडफोड केली, कुठलीही घटना त्रिपुरात घडलेली नसताना कपोकल्पित घटनेच्या आधारावर मोर्चे काढून हिंदूंची दुकानं तोडण्याचं जे काम झालं, या संदर्भात हे तथाकथित सेक्युलर का बोलत नाहीत हा माझा सवाल आहे. त्यामुळे प्रश्न काय आहे, तो कोणी निर्माण केला आहे, याच्यापासनं दूर भटकून अशा प्रकारे भाजपवर आरोप करून प्रश्न कधीच सुटणार नाही.
पार्टी चलाना है इसलिए शरद पवार अनिल देशमुख का समर्थन कर रहे हैं, लेकिन पवार जैसे बड़े नेता से यह अपेक्षित नहीं है। देशमुख ने पैसे जमा करने की मांग की थी, लेकिन पैसे जमा किए क्या, यह कहकर उनका समर्थन करना योग्य है क्या? यह सवाल विधानसभा में विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने किया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.